कि मुख्यमंति कमला सरकार मद्द प्रदेश में अब लेने जा रहा है एक हजार करोड का कर्ज इन एहम मद्दों पर होगा खर्च और पहली बार खुले बाजार से कर्ज लेगी सरकार दोस्तों स्वागत है आपका गैनमित्रम न्यूज मेर में हूँ आप गैनमित्र कुल्द सब्सक्राइब बात करने जा रहे हैं मुख्यमंति कमला सरकार एक हजार करोड का कर्ज लेने जा रही है यह भारती भार के बाजार से प्रजान करें जाने के लिए इस वीडियो को तक अवश्य देगे और इदिए आपने विदेख हमाई चलंग सब्सक्राइब करने के पड़ा है और विकास कारियों पर ब्रेक लगा हुआ है अगले दो तीन महीनों में निकाय चुना होने हैं ऐसे हमें बादों को पूरा करने सरकार फिर से कर्ज लेने की तैयारी में जुट गई है खबर एक किसान कर्ज माफी से लेकर तमाम खर्चों को पूरा करने के लिए सरकार फिर से कर्ज लेने जा रही है इस बार कमला सरकार खुले बाजार से एक हजार करोड रुपे का कर्ज उठाने जा रही है ये कर्ज दस साल के लिए लिया जा रहा है ऐसे में राज्य सरकार पर फिर से कर्ज बढ़ाने की संभावना है दरसल सरकार यह कर्ज सचाई के के लिए निर्मान कार ने परिवहनवा कम्यूनकेशन सहकारीता बेंक के लिए अधुसंदरशना विकास के लिए और बिजली ववस्ताओं जैसे कार्यों के लिए कर्ज लेने जा रही है बीते छह महीनों की बात करें तो सरकार अब तक एक 10,600 करोड रुपे का कर्ज ले चुकी है जनवरी से अभी तक ऐसा कोई महीना नहीं गया है जब कमला सरकार ने कर्ज नहीं उठाया हो पिछली सभाजपा सरकार पर कर्ज को लेकर सवाल उठाने वाली कॉंग्रेस अब इस कर्ज को लिए विकास के लिए उठाने वे जाने पर बढ़ता जा रहा है सरकार को अभी हाल ही में वहानों पर टेक्स बढ़ाना पड़ा है सूत्रों की माने तो सरकार खजाने के स्तथी बहुत अच्छी नहीं है वचन पत्र को पूरा करने के लिए सरकर्च पहले की तुलना में बढ़ गया है जिससे सबसे बड़ी चुनो करना है वहीं आने वाले महिनों में नगरी निकाय और पंचाय चुना होना है ऐसा में विकास कारियों को पूरा करना सरकार के सामने चुनोती बन गया है इसे में सरकार फिर से कर्ज का सहारा ले रही है बता दें कि सत्ता में आने के बाद से ही सरकार लगातार कर्ज ले रही बीते चै माईनों में 5,6 बार करज लिया जा चुका है बीते महिने ही सरकार ने दो बार करज लिया था प्रदेश के कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद से ही अभी तक 10,600 करोड रुपे का करज लिया जा चुका है प्रदेश पर अब सरकारी रिकॉर्ट के मुताबिक एक दसमलो 82 लाख करोड का कर्ज हो चुका है दर्शकों हम इसे लगातार अपडेट बनाए हुए अपडेट न्यूज सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे ग्यान में तर्म न्यूज को सब्सक्राइब करने और साथ बेल आइकों दबादें जिससे तरह का अपडेट न्यूज आप तक तो नंत पहुश्पाए और आप उनसे लाभान में दुश्चा के दुशकों आज की विडियों मत नहीं हम फराज रोते हैं नहीं विश्चा साथ जब तक कली जैहन जब भारत वंदे मात्रम